नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे Backlight Driver Board की वोल्टेज के बारे में कि उसके वोल्टेज और एम्पियर को कैसे कम या अधिक करते हैं। लेकिन यहाँ पे हमारे एक सब्सक्राइबर हैं जो कि पंकज नाम है उनका, तो ये पंकज कुमार जी का जो कमेंट था कि हमारे वोल्टेज कैसे कंट्रोल किए जाते हैं उस पर, तो आपको बता दें हम, हम मेरे चैनल में इससे रिलेटेड जो है बैकलाइट से मैं प्रैक्टिकली सहित कई वीडियो में ऐसा बताया हूँ। जैसे एल जी को ले लीजिए, ये हमारी एल ई डी टी वी, उसमें भी लगाते समय आपको बताया था इसकी सेटिंग के बारे में, और अभी जल्दी ही बैकलाइट को इंस्टॉलिंग करने के लिए कैसे एम्पियर सेटिंग की जाती है उसके बारे में बताए हैं। और उसके पहले भी डायग्राम इस भी इसके आपको मिलेंगे, बहुत पहले मेरी वीडियो जो थी उसमें डायग्राम भी मिलेगा। तो कहने का मतलब यहाँ पे है, इसे ध्यान से पूरी वीडियो को देखें बिना स्किप किए हुए, और मेरी गारंटी है कि आपको कुछ ना कुछ नया ज़रूर उसमें मिलेगा। क्योंकि मैं कोई भी वीडियो बनाता हूँ तो उसमें ये नहीं कि एक रेजिस्टेंस आज इसके बारे में बताएँ तो कल इसके बारे में बताएँ। मैं ये ज़रूर करता हूँ कि थोड़ा-थोड़ा बताता हूँ कि वो आपके माइंड में इन हो जाए। क्योंकि आपको जब कोई, जैसे किसी व्यक्ति को थोड़ा सा काम दिया जाता है पढ़ने के लिए, या जैसे कोई लड़का अगर पढ़ता है कहीं या कोई स्टूडेंट है, तो उसे कुछ काम दिए जाते हैं, कुछ बताए जाते हैं, कुछ दिए जाते हैं, यानी एक क्वेश्चन रह जाता है। तो इसी वजह से थोड़ा सा मैं छोड़ देता हूँ कि कुछ आपके ब्रेन भी उसको आगे रीड करें कि इसके आगे क्या है। तो इसके आगे जब फिर हम बताएंगे आपको, या फिर आपका जो क्वेश्चन रहेगा तो उस पर वो चीज़ें पूर्ण होके, यानी पूरा होके वो चीज़ कंप्लीट कर देगा। इस बात को ध्यान रखें और कभी भी ये मत समझें कि आधा अधूरा, आधा अधूरा मैं जान के उसको थोड़ा सा कम करता हूँ कि आपका ब्रेन माइंड उस पर जो है ध्यान दे कि अभी इतना बाकी है, इसके आगे क्या होगा। तो जब वो चीज़ें पूरा हो जाता है तो आपका पूरा जो है कंप्लीट हो जाता है। तो इसलिए पूरी वीडियो देखें। आपको मैं उसमें क्या बताऊं कि मैं पूरा बहुत कुछ उसमें साथ में बताता हूं, केवल ध्यान देने वाली बात है। आप थोड़ा जल्दी में रहते हैं, कई वीडियो देखते हैं तो उसमें कुछ नहीं मिला तो उसी फ्रस्ट्रेशन में हम भी मिल जाते हैं आपको और स्किप कर देते हैं। इसलिए मैं, मेरा रिक्वेस्ट है आपसे कि पूरी वीडियो देखें। जैसे इसको ले लीजिए, अभी मैं बता दे रहा हूँ, लेकिन आप कुछ वीडियो में जाकर देखिएगा बैकलाइट का, वहाँ पे आपको बहुत कुछ ध्यान से देखेंगे तो मिलेगा। चलिए इसके बारे में बताते हैं। ये एक बहुत ही फेमस ड्राइवर बोर्ड है जो कि 32 इंच एलईडी तक यूज़ करते हैं लोग। लेकिन यहाँ पर देखें, ये जो लिखा हुआ है सबसे पहले, मान लीजिए गोल्ड 16E, ये इसका मॉडल नंबर हो गया। फिर ये जो लिखा हुआ है देखिए बड़े में लिखा हुआ है 100 मिली एम्पियर।
तो ये जो बड़े में लिखा हुआ है इसका मतलब ये हुआ इसकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग है, यानी कंपनी का जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग होता है, सेटिंग में जो वैल्यूज़ यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं ये, तो यहाँ पर देखें ये जे फोर, ये हंड्रेड मिली एम्पियर, यहाँ पर देखेंगे जे फोर, इसको मैं बता चुका हूँ, लेकिन फिर एक बार बता दूँ कि ये रेजिस्टेंस यहाँ पर जो लगा हुआ है जे फोर पे, ये इस समय इस ग्राउंड से यहाँ पर देखें, इस ग्राउंड से जो है केवल एक रेजिस्टेंस लगाया गया है, जिसकी वैल्यू यहाँ पर दिखा दें आपको जूम करके, ये देखें यहाँ पे ये जो जे फोर पे लगा हुआ है टू आर जीरो, तो ये रेजिस्टेंस क्या होता है, ये हंड्रेड मिली एम्पियर आपके बैकलाइट के जो एलईडी हैं उनको ये देगा। अब एम्पियर पे कितने वोल्टेज मिलेंगे उसको भी जान लेते हैं हम। इसका अगर आपको नहीं समझ में आया होगा तो हम इसको व्हाइट बोर्ड पे बताने का प्रयास करेंगे आगे इजी तरीके से। अब यहाँ पर देखें, यहाँ लिखा हुआ है इनपुट 12 वोल्ट से 25 वोल्ट, यानी 12 वोल्ट से 25 वोल्ट तक इन इन कर सकते हैं, यानी इनपुट सप्लाई आप इसे देंगे। और इनपुट कहाँ है, ये है इसी कैपेसिटर पे, ये जो 220 35 वोल्ट का लगा हुआ है, यहाँ पे आप 12 वोल्ट से 25 वोल्ट दे सकते हैं, लेकिन ये सही काम 12 वोल्ट पे ही करता है। इसको हम बताएंगे कि ऐसा क्यों। और देखिए आउटपुट पे, यानी आउट ये जो सप्लाई मिली है ये 35 वोल्ट से 85 वोल्ट, तो 35 वोल्ट से 85 वोल्ट ये आउटपुट दे रहा है। तो यहाँ पे ये क्लियर हो गया कि ये हमारा 85 वोल्ट तक के लिए डिज़ाइन है। इसकी जो फ्रीक्वेंसी ड्राइव है, ड्राइव जो इसको पीक जो ड्राइव किया गया है यानी मैक्सिमम, ये इसी के लिए डिज़ाइन किया गया है हमारा जो 85 वोल्ट के लिए। अब यहाँ पे आपको ये देखना है कि हमारा जो Backlight Driver Board के लिए डिज़ाइन किया गया ये वोल्टेज है, इसी के अकॉर्डिंग या इसी के अनुसार हमको जो चुनाव करना है, तो यहाँ लगाने के लिए जो बैकलाइट है, तो बैकलाइट क्या है कि 6 वोल्ट 3 वोल्ट ये आते हैं। अब उसमें क्या होता है कि एक स्ट्रिप में हमारा 5 भी हो सकता है, 4 भी हो सकता है, एलईडी 7 भी हो सकता है। तो अब 7 को मान लीजिए, किसी 7 को मान लीजिए अगर 3 वोल्ट का है, तो आप जब सीरीज में जोड़ेंगे उसको वोल्टेज को, 3 वोल्ट को 7 बार जोड़ेंगे तो जितना वोल्ट आता है उसके अनुसार अगर हमको दो स्ट्रिप लगाना है या तीन स्ट्रिप लगाना है या चार स्ट्रिप लगाना है तो यहाँ पे इसके अंदर ही होना चाहिए वोल्टेज। अब जब ये आप डिसाइड कर लेंगे कि हमारा जो दो है, मान लीजिए पाँच पाँच एलईडी का है, तो हमारा पंद्रह पंद्रह वोल्ट हुआ। अगर तीन वोल्ट का है पाँच एलईडी तो पंद्रह पंद्रह वोल्ट हुआ, तो हम सीरीज में जोड़ेंगे तो तीस वोल्ट हो गया। अब तीस वोल्ट क्या है, अगर तीस वोल्ट देना तो यहाँ पे तीस वोल्ट लगाएंगे, तीस वोल्ट लगाएंगे, तीस वोल्ट एलईडी का लोड हो गया ये, और ट्वेल्व वोल्ट यहाँ पे इन कराएंगे। अब आता है कि कितने मिली एम्पियर पे ये रन करेगा। तो वोल्टेज तो हम फिक्स कर दिए। अब ऑटोमेटिकली तरीके से यहाँ पे जब आप एम्पियर को सेट करेंगे तो वोल्टेज को एडजस्ट कर लेगा यहाँ पे, क्योंकि जब देखेंगे आप यहाँ जो आप थर्टी वोल्ट लगाए हैं तो वहाँ पे आपको उससे तीन वोल्ट या चार वोल्ट अधिक रहना चाहिए लोड पे। लेकिन जैसे वो हमारा मान लीजिए तीस वोल्ट है तो वहाँ पे आपको चौंतीस पैंतीस वोल्ट मिलेगा। लेकिन अगर वहाँ पे छत्तीस सैंतीस अड़तीस वोल्ट मिल रहा है तो एम्पियर बहुत बढ़ रहे हैं। तो उसी के अनुसार यहाँ पे हमको देखिए पहले तो मिनिमम पे सेट करना है जो कि ऑलरेडी सेटिंग है। अगर लाइट लो है तो आपको बढ़ाना होगा। तो बढ़ाने के लिए क्या है, यहाँ पर देखें ये डी फाइव यहाँ पे जोड़ सकते हैं। केवल आपको इस जॉइंट को जोड़ना है। जैसे ये फोर है तो फाइव यहाँ पे देखिए कोई रजिस्टर नहीं है, यहाँ पे मैं निकाल दिया हूँ, या खाली था हो सकता है, ध्यान नहीं दिए। तो यहाँ पे देखिए ये दोनों जो है सेटिंग ये इसके हो गए। अब इसके आगे अगर आपको बढ़ना है तो देखिए जे सिक्स, जे सिक्स यहाँ पे है। अब इसे ज्वाइंट करेंगे तो एक रेजिस्टेंस ये, एक रेजिस्टेंस ये, ये पैरेलल में ग्राउंड से टच हो गए, एम्पियर बढ़ गया। अब देखिए वोल्टेज को देखते रहिए और एम्पियर बढ़ाते रहिए। तो फिर उस पर देखेंगे वोल्टेज, यानी जो आपसे बताए हैं कि तीस वोल्ट अगर लगाए हैं आप तो उससे तीन ही चार वोल्ट अधिक होना चाहिए, तीन वोल्ट से अधिक ऐसा करें कि ना हो। ये हम आपको बताएंगे ऐसा क्यों और ये कैसे सेंस करता है, कैसे ऑटोमेटिकली तरीके से वोल्टेज को ये ड्रॉप कर देता है। और ये सब सारा काम फीडबैक के द्वारा होता है। लेकिन यहाँ पे सेटिंग अगर आपको करना है तो आपको इस एम्पियर को देखना होगा। और ये 200 मिली एम्पियर मैक्सिमम जो दिया हुआ है यहाँ पे, ये 200 मिली एम्पियर आप किसी भी डिजिटल मल्टीमीटर से वहाँ पे सीरीज वो एम्पियर जो टेन, टेन एम्पियर का दिया रहता है वहाँ पे टेस्टिंग के लिए, जैसे यहाँ पर दिखा दें आपको, यहाँ पर दिया हुआ है टेन एम्पियर मैक्सिमम। अब इसे आप सीरीज में ये जो है यूज कर सकते हैं, कॉमन रहने दें और ये जो है हमारा ये प्रॉब यहाँ पे लगाकर, और यहाँ पे एम्पियर की सेटिंग होती है जो कि यहाँ रेंज बना होता है मल्टीमीटर में इसमें। तो इसमें क्या है कि एम्पियर की देखेंगे सेटिंग तो यहाँ पे टेन और ये मिली एम्पियर तक। अब आपको 200 मिली एम्पियर रीड कराना है तो यहाँ पे 10 पे रखें, इसको घुमा के ऐसे, और उसके बाद सीरीज में लगा दें। और सीरीज में कहाँ लगाएंगे, निगेटिव में। यहाँ पे निगेटिव में जो यहाँ जो आउटपुट ये निकल रहा है निगेटिव में ये प्रॉब लगा दें ब्लैक वाला, और फिर दूसरा जो है जो एलईडी में जा रहा है वहाँ पे लगा दें। तो उसी के अकॉर्डिंग आप जो है उसी के अनुसार इसके एम्पियर को सेट करते हुए वोल्टेज को रीडिंग लेते हुए, यानी जो वोल्टेज की रीडिंग इसलिए कह रहे हैं बार बार, जो आउटपुट पे लोड दिए हैं इसके, मैं इसको और डिटेल में बताता हूँ व्हाइट बोर्ड पे। ये आज अपना यहाँ पे थोड़ा सा माइंड लगा लें, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों, और देखते रहिए।